नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए यूज़फुल वीडियो में। तो जैसे कि आज हम लोग बात करेंगे पोषण ट्रैकर ऐप में नया अपडेट आ चुका है 11.7 का। तो इस 11.7 में क्या-क्या नए अपडेट आए हुए हैं आप सभी को इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूं। जैसे कि आप सभी को प्रॉब्लम आ रही थी पोषण ट्रैकर ऐप में नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन करने को लेकर कि हम लोग नए लाभार्थियों का जब भी रजिस्ट्रेशन करते थे तो ओटीपी की ज़रूरत पड़ती थी। तो अब आप लोग बिना ओटीपी के ही इस पोषण ट्रैकर ऐप में नए लाभार्थियों को जोड़ सकते हैं। अब इसमें आपको कोई भी परेशानी नहीं आने वाली है, चाहे वो बच्चों की कैटेगरी हो या फिर गर्भवती महिलाओं की कैटेगरी हो या फिर स्तनपान कराने वाली महिलाओं की कैटेगरी हो, किसी भी कैटेगरी में अब आप लोग बिना ओटीपी के ही नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। साथ ही साथ और भी कुछ नए अपडेट आए हैं जिसके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है, तो वीडियो आप लोग कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। और जो आंगनबाड़ी सेविकाएं अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो अभी तक आपने पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट नहीं किया है तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे प्ले स्टोर में आके इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लीजिएगा। हमने यहाँ पे पहले से अपडेट कर लिया है। अपडेट करने के बाद इसको ओपन करेंगे। ओपन जैसे ही करेंगे तो आपका जो आ, सबसे पहले यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मांगेगा, तो आप लोग लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद फिर वहाँ पे लॉगिन करने का ऑप्शन मांगेगा, तो आप लोग अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन हो जाइएगा। हम यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अब हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप में एक नए लाभार्थी को जोड़ेंगे। उसके बाद देखेंगे कि ओटीपी की जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी है। साथ ही साथ जो आंगनबाड़ी सेविकाओं को प्रॉब्लम आ रही थी होम विजिट वाले में कि होम विजिट भी जल्दी सबमिट नहीं हो पाता है, और साथ ही साथ जो बच्चों की ग्रोथ मॉनिटरिंग है उसमें भी आप लोगों को काफ़ी सारी परेशानी आ रही है। जैसे कि दिन में कोई भी वर्क नहीं हो पा रहा है, ग्रोथ मॉनिटरिंग करते हैं तो जल्दी से सबमिट नहीं हो पाता है। तो चलिए सभी आ, समस्याओं का यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि ये समस्या जो है कितनी ठीक हुई है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बेनिफिशरी वाले कैटेगरी को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम लोग पहले गर्भवती महिला की जो कैटेगरी है उसमें एक नए गर्भवती महिला को हम लोग जोड़ेंगे। लिस्ट को जोड़ने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन है, यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन दिया गया है। यहाँ पे आ, जो भी गर्भवती महिला है उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पे डालेंगे, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कैसे इसमें नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन करते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं आपको बताते चलूँ कि ये भी एक अपडेट आया है कि अब अगर आप लोग लाभार्थियों का Helth id क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से ईजिली उस लाभार्थी का Helth id क्रिएट कर सकते हैं। ऑप्शन पे टच करके दिखा दे रहा हूँ।
तो अगर जिस भी लाभार्थी का यहाँ पे हम लोग Helth id क्रिएट करना चाहते हैं तो उस लाभार्थी का यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे, उसके बाद इस ऑप्शन पर चेक मार्क करेंगे, उसके बाद जारी रखे पे क्लिक करेंगे तो उस लाभार्थी का जो Helth id है यहाँ से क्रिएट हो जाएगा। मैं अभी इसको फ़िलहाल के लिए छोड़ दे रहा हूँ, इसके लिए मैं आपको अलग से एक वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे आपको Helth id क्रिएट करना है। तो चलिए यहाँ पे हम गर्भवती महिला की जो कैटेगरी है उसमें सारा डिटेल्स भरने के बाद आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। तो हमने इस लाभार्थी का पूरा डिटेल्स डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पे सबमिट वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे रिकॉर्ड सफलतापूर्वक बनाया गया, यानी कि ओटीपी का जो झंझट था वो ख़त्म हो चुका है। कई सारी आंगनबाड़ी सेविकाओं को परेशानी होती थी ओटीपी मंगाने को लेकर या फिर बहुत सारी प्रॉब्लम थी ओटीपी को लेकर, तो ये सारी समस्या अब आपकी ख़त्म हो चुकी है। अब अब आप बिना ओटीपी के ही नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो देखिए जैसे ही हम लोग सबमिट किए तो जो पूजा देवी के नाम से हमने यहाँ पे नया रजिस्ट्रेशन किया है वो यहाँ पे दिखाना चाहिए, बट यहाँ पे वो नाम दिखा ही नहीं रहा है, पता नहीं ऐसा क्यों। और देखिए एक आंगनबाड़ी सेविका के साथ भी ऐसा हुआ था जो हमें बता रही थी कि हम गर्भवती महिला का रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो वो उसका नाम यहाँ पे दिखा ही नहीं रहा है, जबकि होम विजिट में उसका नाम शो कर रहा है। चलिए हम फिर से एक बार ट्राई करते हैं कि क्या दिखा रहा है। तो देखिए फिर से हम यहाँ पे उस लाभार्थी का सारा डिटेल्स डाल दिए हैं। डालने के बाद फिर से हम लोग सबमिट कर रहे हैं तो देखिए क्या दिखा रहा है। जैसे ही हम लोग सबमिट कर रहे हैं तो लिख रहा है आधार नंबर पहले से ही लिया जा चुका है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं होम विजिट शेड्यूल में, जिसका हमने रजिस्ट्रेशन किया वो इसका नाम यहाँ पे दिखा रहा है कि नहीं। तो देखिए ये जो गर्भवती महिला का लिस्ट है हमने ओपन किया होम विजिट शेड्यूल में, और उसके बाद यहाँ पे आगामी वाले पे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे उस लाभार्थी का नाम दिखा रहा है कि पूजा देवी के नाम से जहाँ हम गर्भवती महिला का लिस्ट जोड़े थे वहाँ पे नहीं दिखा रहा है, बट यहाँ पे दिखा रहा है। तो क्या आप लोगों के साथ भी ऐसी प्रॉब्लम हो रही है? ऐसी प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स ज़रूर बताइएगा, क्योंकि अभी-अभी हमारे साथ ऐसा हुआ है तो हमने सोचा कि आपको भी इस प्रॉब्लम के बारे में जानकारी दे दी जाए कि ऐसा भी हो सकता है आपके साथ। उसके बाद चलिए यहाँ पे जो होम विजिट शेड्यूल का जो डाटा है उसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि जो लाभार्थियों का होम विजिट है वो जल्दी से सबमिट हो पा रहा है या नहीं। तो यहाँ पे हमने इसको ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद आज के लिए जो होम विजिट है उसको हम लोग सबमिट करेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आज की जो डेट है उसको डालेंगे और सबमिट यहाँ पे करेंगे। तो जैसे ही सबमिट करेंगे तो रिकॉर्ड सफलतापूर्वक अपडेट हुई ऐसा मैसेज देखने को मिल रहा है, बट यहाँ से जिसको हम सबमिट कर रहे हैं वो यहाँ से हट नहीं रहा है, यानी कि अभी भी जो माइनर बग फिक्सेस है वो अभी भी poshan tracker App में है। इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि अभी जो प्रॉब्लम है पूरी तरीके से ठीक नहीं हो पाई है। और उसके बाद हम लोग बात करते हैं जो ग्रोथ मॉनिटरिंग है बच्चों का, जैसे कि ग्रोथ मॉनिटरिंग खुल ही नहीं रहा था तो यहाँ पे छः से तीन साल वाले बच्चे की एक ग्रोथ मॉनिटरिंग उसका हाइट वेट डाल के देखेंगे। जैसे कि यहाँ पे छः महीने से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी ओपन कर लिया है।
ओपन करने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे विकास की मॉनिटरिंग, ग्रोथ मॉनिटरिंग यहाँ पे ओपन हो, हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पे उसका हाइट एंड वेट डालेंगे और सबमिट करके देखेंगे कि ये दिन में भी वर्क कर रहा है या नहीं, क्योंकि इसमें भी काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी। तो हमने इस बच्चे का जो हाइट और वेट है यहाँ पे डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पे सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से उस बच्चे का यहाँ पे ग्रोथ मॉनिटरिंग हो चुका है। तो फाइनली अब आप लोग कभी भी जो बच्चों का ग्रोथ मॉनिटरिंग है वो कंप्लीट कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा कि ये जो 11.7 की अपडेट आई है जिसमें आप लोगों की कौन-कौन सी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है और अभी क्या-क्या आप लोगों के साथ प्रॉब्लम हो रही है। आप वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।